हेलो स्टूडेंट्स, मैं राकेश कुमार यादव। मैं आज आपके लिए numbersystem संख्या प्रणाली के क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो Railway और एसएससी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए पहला क्वेश्चन, जब संख्या n को 5 से भाग देने पर शेषफल 2 बचता है। जब n को 5 से भाग देने पर कितना शेषफल बचता है? 2 बचता है। n को 5 से भाग देने पर कितना शेषफल बचा? 2। तो संख्या हो जाएगी n बराबर 7। तो n square बराबर 49 को 5 से विभाजित करने पर 49 बटा 5, 49 बटा 5 तो 4 शेषफल बचेगा। आगे देखिए स्टूडेंट्स, दूसरा क्वेश्चन, पहली 100 धनात्मक पूर्णांक संख्याओं में कितनी संख्या 3 या 4 से पूर्णतः विभाजित है? 3 या 4 से, तो पहली 100, तो 100 के अंदर ये किससे विभाजित होनी चाहिए? 3 से। 100 भाग 3 बराबर 3 से हो गई 33 और 100 भाग 4 बराबर 25, ये हो गई 4 से विभाजित। और 3 और 4 दोनों से, 3 और 4 मतलब 12 से विभाजित होने वाली 100 भाग 12, 12 से विभाजित होने वाली कुल हो गई 8। तो ये हो गई 33 प्लस 25 माइनस 8, 33 प्लस 25 माइनस 8, तो 33 प्लस 25 50 और 8 58, 58 माइनस 8 बराबर 50। तीसरा क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, 1 और 700 के बीच कितनी संख्या है 17 से पूर्णतः विभाजित है? 1 और 700 के बीच, तो 700 के अंदर 17 का भाग दे देंगे अपन, 17 चौक 68, 17 चौक 68, 17 एकम 17, 41 संख्याएं, n बराबर 41 संख्याएं। आगे देखिए चौथा क्वेश्चन स्टूडेंट्स, 19 की घात 300 को 20 से विभाजित करने पर शेषफल कितना प्राप्त होगा? तो 19 की घात 300 बटा 20, तो ये हो जाएगा 20 माइनस 1 की घात 300 बटा 20, तो शेषफल बचेगा 0 प्लस कोष्टक माइनस 1 बराबर की घात 300, तो इसका एक शेषफल बचेगा। आगे देखिए स्टूडेंट्स पांचवा क्वेश्चन, कौन सी संख्या 3 अंकों की सबसे बड़ी संख्या है जो 13 से विभाजित है? 13 से विभाजित, 13 से विभाजित 3 अंकों की सबसे बड़ी संख्या 999, 999 में अपन 13 से विभाजित करेंगे, 13 7 91, 13 7 13 को 7 से 91, 91 कितना बचा 89, 13 छिगु 78, 13 छिगु 78, तो 999 के अंदर अपन 13 का भाग देंगे, 13 7 91 8 89 89, 13 छिगु 78, 13 छिगु 78 11, तो 999 माइनस 11 बराबर 988 ऐसी संख्या है जो 13 से विभाजित है। आगे देखिए छठवां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, यदि संख्या 9 3 2 4 8 अक्ष और 6 11 से विभाजित है तो अक्ष का मान ज्ञात कीजिए। तो 9 प्लस 2 प्लस 8 प्लस 6 इधर हो जाएगा 3 4 3 4 और अक्ष, इसका योग हो जाएगा 7 प्लस अक्ष, 7 प्लस अक्ष, इसका हो जाएगा 8 और 2 10, 19, 19 और 6, 19 और 6 25, तो ये हो जाएगा 25 माइनस 7 प्लस अक्ष बराबर 11, हो जाएगा अक्ष 18 माइनस अक्ष बराबर 11 माइनस का अक्ष बराबर माइनस का हो जाएगा 7, अक्ष बराबर 7, अक्ष का मान 7 रखेंगे। आगे देखिए स्टूडेंट्स सातवां क्वेश्चन, 41 की घात 43 प्लस 43 की घात 43 इनमें से किससे विभाजित है? 41 की घात 43 और 43 की घात 41, 43 विषम संख्या है तो 41 प्लस 43 किससे विभाजित होगा? 41 प्लस 43, 41 प्लस 43 84, तो इस 84 से विभाजित होगा। आगे देखिए आठवां क्वेश्चन, यदि PQ एक दो अंक वाली संख्या है, PQ एक दो अंक वाली संख्या है तो PQ minus QP निम्न में से किससे पूर्णतः विभाजित होगा? PQ होगा P और Q, PQ बराबर हो जाएगा 10 x plus y और QP बराबर हो जाएगा, QP बराबर हो जाएगा 10y plus x, 10y plus x, तो PQ minus QP 10 x plus y minus 10y प्लस एक्स, तो हो जाएगा 10 x plus y minus 10 y minus x, तो ये हो जाएगा माइनस ये इसका बराबर बराबर 9 x, 9 x minus 9 y, तो 9 कॉमन आ जाएगा x minus Y, तो PQ minus QP बराबर 9 से पूर्णतः विभाजित होगा। आगे देखिए नौवां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, यदि n एक प्राकृत संख्या है तो n की घात 3 माइनस n हमेशा विभाजित होगा। n एक प्राकृत संख्या है तो n की घात 3 माइनस n, तो n एक प्राकृत संख्या अपन n बराबर 1 2 3 या 4 5 6, तो n बराबर अपन अगर 3 मान लेते हैं तो 3 की घात 3 माइनस 3, 3 की घात 3 हो जाएगा 27 माइनस 3, तो 27 माइनस 3 24, 24 हमेशा 6 से विभाजित होगा, 6 से विभाजित होगा तो 4 आ जाएगा। अगर अपन 3 की जगह अगर 4 मान लेते हैं तो 4 की घात 3 माइनस 4, 4 की घात 3 कितनी हो जाएगी, 4 चौक 16, 16 चौक 64 माइनस 4, तो ये हो जाएगा 60, 60 6 से विभाजित होगा 10 बार, मतलब 6 से पूर्णतः विभाजित होगा एक प्राकृत संख्या। आगे देखिए 10वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, एक संख्या को 7 से विभाजित करने पर 4 शेष बचता है, उसी संख्या के वर्ग को 7 से विभाजित करने पर कितना शेष बचेगा? अक्ष को 7 से विभाजित करने पर कितना शेष बच रहा है, 4, तो अक्ष से बराबर हो जाएगा 7 4 11। उसी संख्या के वर्ग को अक्ष स्क्वायर 121, 121 को किससे विभाजित करने पर 7 से, तो ये जाएगा 7 एकम 7 5, 7 7 49, कितना बचा 2/7, तो कितना विभाजित हो रहा है, कितना शेष बच रहा है 2। आगे देखिए स्टूडेंट्स 11वां क्वेश्चन, 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या में कौन सी छोटी से छोटी धनात्मक संख्या जोड़ी जाए जिससे कि उनका योग 307 से विभाजित हो। 4 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, 4 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या 9 9 9 9, ये होगी 4 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या 307 से विभाजित होनी चाहिए, तो ये चली जाएगी 3 बार 921, 921 इधर आ जाएगा 8, इधर आ जाएगा 7, इधर आ जाएगा 9। अब ये इससे 2 बार मल्टीप्लाई होगी, 714, इधर आ जाएगा 5, इधर आ जाएगा 7, इधर आ जाएगा 1, 175। अब 175 तो अपने पास बचा है, 307 के अंदर 175 माइनस कर देंगे, 307 माइनस 175, यह हो जाएगा इधर, ये हो जाएगा इधर 2, इधर हो जाएगा 13, 132। 132 अपन को और ऐड करना है 4 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या में, जिससे 307 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। 12वां क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, 3 से 60 के बीच ऐसी कितनी विषम संख्याएं हैं जो 5 से पूर्णतः विभाजित है। 5 से पूर्णतः विभाजित, एक तो हो गई 5, 10 सम आ गई 15, 20 सम आ गई, फिर 25, 30 सम आ गई 35 और 45 और 55। कितनी संख्या होगी? 1 2 3 4 5 6। आगे देखिए स्टूडेंट्स, 13वां क्वेश्चन, 300 और 1000 के बीच की कितनी संख्याएं 7 से विभाजित है। तो 1000 के अंदर अपन 7 का भाग देते हैं तो 7 एकम 7 एकम 7, 3 7 चौक 28, 7 दूनी 14, 142 बार जाता है। 300, अब 300 के अंदर अपन 7 का भाग देंगे तो 7 चौक 28, 7 दूनी 14, 42 बार। तो 142 माइनस 42 बराबर 100 ऐसी संख्याएं होगी तो 300 और 1000 के बीच तो ऐसी संख्याएं हैं जो 7 से पूर्णतः विभाजित है। आगे देखिए स्टूडेंट्स, 14वां क्वेश्चन, 5 अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो 468 से पूर्णतः विभाजित है। तो 5 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या लिख लेंगे बारी 9 9 9 9 9, इसके अंदर अपन भाग देंगे 468 का। 468 का 2 बार देंगे, 2 बार जाएगा, 8 दूनी 16 का 6 हासिल की 1, 6 दूनी 12, 13 का 3, 1, 4 दूनी 8 9, 936। इधर आ जाएगा 3, इधर आ जाएगा 6, इधर आ जाएगा 0, ऊपर से उतार लेंगे 9, एक बार जाएगा 468, 1 13, 13 में से 6 चला गया, 13 में से 6 चला गया तो आ गया 7, 13 में से 6 चला गया आ गया 7, 5, 5 में से 4 गया 1 और ऊपर से 9, फिर जाएगा ये 3 बार, लगभग 3 बार जाएगा, 3 8 24 का 4 हासिल की 2, 6 3 18, 2 20 का 0 हासिल की 2, 4 3 12 और 2 14, 1404। तो ये 5 1 3, 315 माइनस करना पड़ेगा, 9 9 9 9 9 माइनस 315, इधर आ जाएगा 4, इधर आ जाएगा 8, इधर आ जाएगा 6, 99,684 ऐसी संख्या है जो 468 से पूर्णतः विभाजित है। आगे देखिए स्टूडेंट्स, 15वां क्वेश्चन, 250 से 1000 तक कितनी संख्या है जो 5, 6, 7 से पूर्ण रूप से विभाजित है। 5, 6, 7 का उनको निकालना पड़ेगा एलसीएम, 5, 6 और 7 का एलसीएम, तो ये जाएगा एलसीएम, तो 2 से इधर आ जाएगा 5, इधर आ जाएगा 3, इधर आ जाएगा 7, फिर जाएगा 3 से 3 से 5, 1 और 7, फिर जाएगा 5 से 1, 1 और 7, फिर जाएगा 7 से 1, 1, 1। तो इसका एलसीएम आ जाएगा एलसीएम बराबर 2 इंटू 3 इंटू 5 इंटू 7, 7 पंजे 35, 35 70 105, 105 को 2 से 210, 210। तो 250 से 1000 के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं? तो एक संख्या हो जाएगी 420, 30, दूसरी संख्या हो जाएगी 630 और तीसरी संख्या हो जाएगी 840। तो कितनी संख्या हो जाएगी 3। आगे देखिए 16वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, 4 अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो 83 से पूर्णतः विभाजित हो। 4 अंकों की 9 9 9 9, 83 से पूर्णतः विभाजित है 83। ये हो जाएगा 83 में एक बार देंगे, 99 में 83 जाएगा 6 1 16, 9 ऊपर से आ जाएगा, फिर जाएगा 2 बार, फिर जाएगा ये इससे 2 बार, 2 बार जाएगा तो 2 बार ये जाएगा 166, कितना बचा 3, 2 बार 166, तो ये 3, इधर 0, यहाँ पे भी 0, ऊपर से आ जाएगा 9, तो इसके अंदर नहीं जा रहा है तो 9 9 9 9 के अंदर अपन 39 माइनस करेंगे तो संख्या आएगी वो 83 से पूर्णतः विभाजित होगी 0 6 9960। आगे देखिए स्टूडेंट्स 17वां क्वेश्चन, 47 की घात 25 माइनस 1 निम्न में से किससे पूर्णतः विभाजित होगी? तो 47, तो 1 की घात n minus b की घात n बराबर a minus ये a minus b से पूर्णतः विभाजित होगी। A बराबर अपन 47 और b बराबर 1, तो a minus b, तो 47 माइनस 1 बराबर हो जाएगी 46। अब ये 46 होगी 23 इंटू 2, तो 23 से विभाजित होगी। आगे देखिए स्टूडेंट्स 18वां क्वेश्चन, यदि 1 1 1 1 n अंक 9 से विभाजित है तो n का न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए। 9 से विभाजित तो न्यूनतम मान होगा 9, 1 1 1 1 1, ये हो गया 5 6 7 8 9, ये होगा 9 से विभाजित। एक बार भाग दे के देख लेते हैं इसके अंदर 9, 9 1 कम 9, कितना बचा 2, 9 दूनी 18, कितना बचा 3, फिर कितना बचा 3, 9 दूनी 18, कितना बचा 1, ये एक बार आ गया, एक बार आ गया, ये एक बार आ गया, 9 3 27, 27 का हो गया 27 4 40, 9 चौक 36 4, तो ये पूरा भाग देंगे तो ये 9 से पूर्णतः विभाजित होगा। आगे देखिए स्टूडेंट्स 19वां क्वेश्चन, किसी संख्या को 280 से विभाजित करने पर 73 शेषफल बचता है, उसी संख्या को 35 से विभाजित करने पर कितना शेषफल बचेगा? अक्ष को 280 से विभाजित करने पर कितना शेषफल बच रहा है? 73। अक्ष बराबर 280 प्लस 73, अक्ष बराबर 3 8 और 7 15 का 5 हासिल की 1 2 और 1 3, 353। अक्ष बराबर 353। उसी संख्या को 35 से विभाजित करने पर अक्ष बराबर 353 भाग 35, ये चला जाएगा इससे 10 बार, कितना शेषफल बचा 3। आगे देखिए स्टूडेंट्स 20वां क्वेश्चन, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जो 2 से 10 तक की सभी संख्याओं से विभाजित हो। तो 2 से 10 तक की, तो 2 3, अब ये हो जाएगी 4 हो जाएगी 2 इंटू 2, 5 हो जाएगी, 6 हो जाएगी 2 इंटू 3, 7 हो जाएगी, 8 हो जाएगी 2 इंटू 2 इंटू 2, 9 हो जाएगी, 9 हो जाएगी 3 इंटू 3, 10 हो जाएगी 2 इंटू 5। तो ये इसका आ जाएगा एलसीएम, एलसीएम आ जाएगा 2 1 1 2 3, 3 सबसे ज़्यादा बार है, 2 की घात 3 सबसे ज़्यादा बार है तो 2 की घात 3। अब 3 की घात 2 सबसे ज़्यादा बार है तो 3 इंटू 3। 5 की घात कितनी बार है? 5 की घात 1 सबसे ज़्यादा बार है, 7 की घात 1 सबसे ज़्यादा बार है, तो ये हो जाएगी 2 चौक 2 की घात 3 8, 3 3 9 और 5 7 35। ये हो जाएगी 2520। 2520 ऐसी संख्या है जो 2 से 10 तक की सभी संख्याओं से विभाजित है। आगे देखिए स्टूडेंट्स 21वां क्वेश्चन, 2 से बड़ी और 30 से कम ऐसी कितनी संख्या है जो केवल एक और स्वयं से विभाजित होती है? एक और स्वयं हो जाएगी, एक तो 2 से बड़ी 3, फिर 4, 4 2 से होती है, फिर 5 फिर 7, फिर 11, फिर 13, 17, 19, 19 के बाद होती है 23, 23 के बाद होती है 29। ये हो जाएगी 1 2 3 4 5 6 7 8 9। 9 ऐसी संख्या है जो एक और स्वयं से विभाजित होती है 2 से 30 तक। आगे देखिए 22वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, 3 की घात 71 प्लस 3 की घात 75 प्लस 3 की घात 73 प्लस 3 की घात 74 प्लस 3 की घात 75। 3 की घात 71 आ जाएगा कॉमन, प्लस 3 की घात 0 प्लस 3 की घात 1 प्लस 3 की घात 2 प्लस 3 की घात 3, 3 की घात 3 प्लस 3 की घात 4, तो हो जाएगा 3 की घात 3 की घात 71, 1 प्लस 3 प्लस 9, 1 प्लस 3 प्लस 9 प्लस 27 प्लस 81। ये हो जाएगी 3 की घात 71 इंटू 121। 121 होता है 3 की घात 71 इंटू 11 का स्क्वायर, तो ये 11 से विभाजित होगा। आगे देखिए स्टूडेंट्स 23वां क्वेश्चन, 5 अंकों की वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे 7 से विभाजित करने पर 6 शेषफल बचता है। 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या के अंदर अपन पहले 7 का भाग दे देंगे। 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या 10,000, 10,000 में 7 का भाग देंगे, 10,000 में 7 का भाग देंगे तो आएगा शेषफल कितना बचेगा, तो शेषफल बचेगा इसके अंदर शेषफल, तो 7 का भाग देंगे तो ये कितना बचा 3, 7 एकम 7, फिर 3 7 चौक 28, फिर 2 7 दूनी 14, 7 आटा 56, 7 आटा 56। कितना शेषफल बचा 4/7, 4 शेषफल बच रहा है, तो 6 से विभाजित होना चाहिए, तो 6 माइनस 4 बराबर 2, तो 10,000 के अंदर अपन को 2 और ऐड करना पड़ेगा, तो 10,002 ऐसी संख्या है जिसे 7 से विभाजित करने पर 6 शेषफल बचता है। देखिए स्टूडेंट्स 24वां क्वेश्चन, जब 500 की घात 501 को 126 से विभाजित किया जाता है तो शेषफल के रूप में क्या प्राप्त होगा। 5 5 5 की घात 501, बटे में हो जाएगा 126, 126 से विभाजित किया जाता है। 5 की घात 501 को अपन 5 की घात 3 और 167 लिख सकते हैं, बटा 126। फिर आगे लिखेंगे 5 की घात 3 होती है 125, तो 126 माइनस 1, 125 की घात 167 बटा 126, तो ये हो जाएगा माइनस 1 बटा 126 माइनस 1 की घात हो जाएगी 167, तो ये हो जाएगा माइनस 1 बटा 167, तो शेषफल होगा 125। आगे देखिए स्टूडेंट्स 25वां क्वेश्चन, n एक पूर्ण संख्या है जिसे जब 6 से विभाजित किया जाता है तो 4 शेषफल बचता है। n एक पूर्ण संख्या है उसे 6 से विभाजित किया जाता है तो 4 शेषफल बचता है। पूर्ण प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या और पूर्णांक संख्या। प्राकृतिक संख्या होती है 1 2 3 4, तो पूर्ण संख्या होती है 0 1 2 0 1 2 3, और पूर्णांक संख्या होती है -2 -1 0 1 2 ऐसे। तो एक पूर्ण संख्या है, तो अपन अगर पूर्ण संख्या को अपन अगर अक्ष को 6 से विभाजित किया जाता है तो कितना शेष बच रहा है 4, तो अक्ष बराबर हो जाएगा 6 4 10, तो 2n मतलब 2 इंटू 10, 20 को 6 से विभाजित किया जाता है 6 3 18, कितना शेष बचेगा 2 शेषफल, 2 शेष फल। आगे देखिए स्टूडेंट 26वां क्वेश्चन, 4 अंकों वाली वह सबसे बड़ी संख्या क्या होगी जो 49 से पूर्णतः विभाजित हो? तो 4 अंकों की बड़ी संख्या 9999 भाग देंगे अपन 49 का, दो बार चला जाएगा 98, 1 9 नहीं जा रहा है 0 9, अब जाएगा 4 बार 196, कितना माइनस करना पड़ेगा 3, तो 9999 माइनस 3 तो 6 9996 के अंदर 49 का पूरा भाग जाएगा। आगे देखिए स्टूडेंट 27वां क्वेश्चन, 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो 88 से पूर्णतः विभाजित हो। तो 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या 9999 के अंदर अपन भाग देंगे 88 का, एक बार देंगे 88 से 88, कितना आ गया 11, नीचे भाग नहीं जाएगा, इसे उतार लेंगे ऊपर, भाग जाएगा एक बार, भाग जाएगा एक बार 88, 1 3 31, फिर ऊपर का जाएगा 9, फिर भाग जाएगा 3 बार, भाग देंगे 3 बार तो जाएगा 3 बार, 8 3 24, 6 चौका 24, 264, 264 इधर आ जाएगा 5, इधर 11, 11 में से गया 5, तो 55 माइनस करना पड़ेगा, 9999 माइनस 55, 4 4 9 9, 9944। आगे देखिए स्टूडेंट्स 28वां क्वेश्चन, यदि 3 x square plus a x plus 4 x minus 5 द्वारा पूर्णतः विभाजित हो तो एक का मान ज्ञात कीजिए। तो ये हो जाएगा 3 x square plus a x plus 4 बराबर 0। ये हो जाएगा पहला समीकरण। इसको किससे माइनस, इसको किससे विभाजित करना है, x minus 5, x बराबर हो जाएगा 5 से, x बराबर 5, तो x की जगह 3, x की जगह 5 रखना है, 3 5 का स्क्वायर प्लस 3 5 का स्क्वायर a into 5 plus 4 बराबर 0। तो 25 इंटू 3 75 प्लस 5 ए प्लस 4 बराबर 0। तो ये हो जाएगा 5 ए बराबर माइनस का 79, ए बराबर माइनस का 79 के अंदर 5 का भाग देंगे तो आएगा 15 माइनस का 15.8। आगे देखिए स्टूडेंट्स 29वां क्वेश्चन, 47 से विभाजित होने वाली 4 अंकों की सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। तो 4 अंकों की सबसे छोटी संख्या हो जाएगी 1000। 1000 के अंदर अपन 47 का भाग देंगे, 47 का भाग दो बारी चला जाएगा 94, कितना बच गया शेष 60। 60 के अंदर फिर एक बार जाएगा 47, कितना बच जाएगा 13। तो 13 तो अपने पास है और 47 में 13 तो अपने पास है, कितना जोड़ना पड़ेगा 34। तो 1000 प्लस 34, 1034 ऐसी संख्या है, 1034 ऐसी संख्या है जिसमें 47 का पूरे से पूरे भाग जाता है। आगे देखिए स्टूडेंट्स 30वां क्वेश्चन, वह छोटी से छोटी 6 अंकों की संख्या ज्ञात करो जो 18 का गुणज हो। तो 18 का गुणज, तो 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या 3 अंक, 4 अंक, 5 अंक, 6 अंक। 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या 18 का गुना 18 का भाग देंगे, इसमें 18 का भाग देंगे तो 18 पंजे 90 कितना हो जाएगा 10, फिर 0, फिर 5, फिर 18 पंजे 90, फिर 10, फिर 0, फिर 5, फिर 90, फिर हो जाएगा 10, फिर हो जाएगा 5, फिर 90, फिर 10, फिर 10। तो इसके अंदर अपन को 18 जोड़ना है, जिसमें से 10 अपने पास पहले से है और कितना जोड़ना पड़ेगा 8, 1 3 4 5 6 प्लस 8, तो हो जाएगा 8 0 0 0 8 0 0 1 लाख और 8 रुपया, रुपया या संख्या मान सकते हैं अपन। आगे देखिए 31वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, एक छात्र ने एक संख्या को 21 से विभाजित करने के बजाय 12 से विभाजित कर दिया और उसे उत्तर 35 प्राप्त हुआ, सही उत्तर ज्ञात कीजिए। एक संख्या को 21 से विभाजित करने के बजाय 12 से विभाजित कर दिया, अक्स को कितने से विभाजित कर दिया उसने? 12 से विभाजित कर दिया। 12 से विभाजित तो 12 इंटू 35 प्राप्त हुआ उसे, 12 इंटू 35, 35 350 और 70, 350 और 70 420 वह संख्या थी। तो 420 को अगर वो 21 से विभाजित करता तो उसका सही उत्तर आता 20 सही उत्तर। आगे देखिए स्टूडेंट्स 32वां क्वेश्चन, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 2,31,228 में जोड़ने पर प्राप्त संख्या 33 से पूर्णतः विभाजित हो। तो 2,31,228 के अंदर अपन को भाग देना है 33 का, 7 बार जाएगा, 7 या 21, 7 या 21 और 2, 7 या 21 और 2 23, पूरा का पूरा चला गया। ऊपर से आ जाएगा जो 2 भाग नहीं जाएगा 0, फिर उतार लेंगे अपन 2, भाग नहीं जाएगा 0, फिर उतार लेंगे अपन 8, इसमें जाएगा भाग 6 का, 6 बार जाएगा, 6 3 18 का 8 हासिल की 1, 6 3 18, 6 18 और 1 19, 198, 228 माइनस 198 कितना बच गया 30, कितना बच गया 30। तो कितना जोड़ना पड़ेगा उसमें, 33 माइनस 30 तो अपने पास पहले है, तो 3 अपन को जोड़ना पड़ेगा। 23,000 नहीं 2,31,228 प्लस 3, तो 8 3 11 का 1 8 31, ये हो जाएगा 2,31,231। ऐसी संख्या है जो 33 से पूर्णतः विभाजित है। आगे देखिए स्टूडेंट्स 33वां क्वेश्चन, इनमें से कौन सी संख्या 8 से भाज्य नहीं है? 8 से भाज्य होने के लिए, 8 से विभाजित होने के लिए संख्या के लास्ट के 3 अंक 8 से विभाजित होने चाहिए। संख्या के लास्ट के 3 अंक 8 से विभाजित होने चाहिए। तो 667, 676, 8 2 64, 4 नहीं जा रहा है पहला। दूसरा 8 6 48, 2 8 3 24 जा रहा है, 8 10 का 80, 8 चौक 32 जा रहा है, 8 चौक 32, 8 5 40 जा रहा है। 8 से विभाजित तो इकाई वह दहाई वह सैकड़ा का अंक 8 से विभाजित होना चाहिए। 8 से विभाजित होने का नियम है। आगे देखिए स्टूडेंट्स 34वां क्वेश्चन, 2 7 6 अक्ष 1 3 से विभाजित है, तो अक्ष के संभावित मानों का योग, तो 2 7 6 अक्ष और 1, तो 3 से विभाजित होने के लिए संख्या के अंकों का योग 3 से विभाजित होना चाहिए। तो ये जा रहा है 7 और 2 9 जा रहा है, तो यहाँ पे आ सकता है 2 आ सकता है, 2 और 1 3 हो गया, 5 आ सकता है, 5 और 1 6 हो गया, 8 आ सकता है, तो संभावित अंक 2 आ सकता है प्लस 5 आ सकता है प्लस 8 आ सकता है। 8 और 5 13 और 2 15, अंकों का योग 15। आगे देखिए स्टूडेंट्स 35वां क्वेश्चन, एक संख्या प्रणाली में 14,528 को एक संख्या से विभाजित करने पर सुरेश को भागफल 83 और शेषफल 3 प्राप्त हुआ। भागफल 83 और शेषफल 3। तो एक सूत्र होता है स्टूडेंट्स, भाज्य, भाज्य बराबर भाजक, भाजक भाज्य बराबर भाजक इंटू, भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल, भागफल प्लस शेषफल, शेषफल। तो अपन को निकालना है, ये अपन को भाज्य दे रखा है 14,528 बराबर, भाजक निकालना है अपन को, भाजक को अक्ष इंटू भागफल 83 प्लस शेषफल कितना प्राप्त हुआ है 3, तो ये हो जाएगा 83 अक्ष बराबर, 83 अक्ष बराबर 14,528 में से 3 माइनस करना पड़ेगा अपन को, 14,525, 14,525 अक्ष बराबर 14,525 बटा 83, तो ये चला जाएगा, इससे 175 हो जाएगा भाजक। आगे देखिए स्टूडेंट्स 36वां क्वेश्चन, यदि संख्या अक्ष 4 4 6 1 11 से विभाजित है तो अक्ष का मान ज्ञात कीजिए। तो अक्ष सम अक्ष प्लस 4 प्लस 1, इधर हो जाएगा 4 और 6, तो ये इधर हो रहा है, ये इस साइड हो रहा है अक्ष प्लस 5 और इस साइड हो रहा है 10, तो ये हो जाएगा अक्ष बराबर 5, अक्ष बराबर 5, तो इसके अंदर अपन को अक्ष का मान 5 आएगा। आगे देखिए स्टूडेंट 37वां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संख्या 9 द्वारा विभाजित है? 9 से विभाजित, 9 से विभाजित, 9 से विभाजित का नियम है संख्या के अंकों का योग, संख्या के अंकों का योग 9 से विभाजित होना चाहिए, विभाजित होना चाहिए। संख्या के अंकों का योग 9 से विभाजित होना चाहिए। तो 6 और 5 11, 11 और 4, 11 और 4 15 नहीं जा रहा है, 9 और 8, 9 और 8, 9 और 8 17, 17 और 4 21, 21 और 9 30 नहीं जा रहा है, 9 और 4, 9 और 4 13, 13 और 6 19, 19 और 3, 19 और 3 22, 22 और 5 27, ये 4 9 6 5 3, 4 9 6 5 3, ये 9 से विभाजित होगा। आगे देखिए 38वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 6 से भाज्य है? 6 से भाज्य होने के लिए 2 × 3, तो 2 से भी विभाजित होनी चाहिए और 3 से भी विभाजित होनी चाहिए। 2 से विभाजित होने के लिए इकाई का अंक, इकाई का अंक या तो 0 होना चाहिए या 2 होना चाहिए या 6 होना चाहिए या 2 0 4 6 8 होना चाहिए। और 3 से विभाजित होने के लिए, 3 से विभाजित होने के लिए संख्या के अंकों का योग, संख्या के अंकों का योग, संख्या के अंकों का योग 3 से विभाजित होना चाहिए। तो इसके अंदर ये 6 से विभाजित हो सकती है, ये हो सकती है, ये हो सकती है, ये नहीं होगी। अब 8 और 7 15, 15 और 3 18, 18 और 3 21, तो ये 1 2 3 7 8, ये पहली संख्या ही 6 से विभाजित होगी। आगे देखिए स्टूडेंट्स 39वां क्वेश्चन, 987 अक्ष 54 संख्या के द्वारा दिए गए विकल्पों में अक्ष चुने ताकि संख्या 6 से पूर्णतः विभाजित हो। तो 6 से विभाजित होने के लिए 2 और 3 से विभाजित होना चाहिए, तो 2 से तो विभाजित हो रही है, लास्ट के अंदर 4 है। 3 से विभाजित होने के लिए अंकों का योग, 3 से विभाजित होने के लिए अंकों का योग 3 से विभाजित होना चाहिए। प्लस अक्ष प्लस 5 प्लस 4, 5 और 4 9, 3 से विभाजित हो रहा है, 9 3 से विभाजित हो रहा है, 8 और 7 15, 3 से विभाजित हो रहा है। तो अक्ष की जगह 3 भी आ सकता है, 6 भी आ सकता है और 9 भी आ सकता है। 3 6 और 9, 3 6, अक्ष की जगह 3 या 6 या 9, कुछ भी आ सकता है। आगे देखिए स्टूडेंट्स, 1265 में क्या घटाया जाए ताकि प्राप्त संख्या 29 से विभाजित हो। तो 1250 में क्या घटाया जाए 1265 में, तो 1265 में भाग देंगे अपन 29 का, भाग देंगे 29 का, तो 1265 भाग देंगे अपन 29 का, इसमें में जाएगा 4 बार, 9 चौक 36 का 6 हासिल की 3, 4 दूनी 8 3 11, 126 में से 116 चला जाएगा 10 और 5 ऊपर से आ जाएगा, फिर जाएगा 3 बार, 3 बार 9 3 27 का 7 और 2 3 6 और 2 8, 87, 13 और 5, 13 और 5 18, 18 इसमें से 1265 में से अपन 18 माइनस कर देंगे तो संख्या 29 से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। 15 में से 8 गया 7, 15 में से 8 चला गया 7, 5 में से 1 चला गया 4, तो 1247 ऐसी संख्या है, 1247 ऐसी संख्या है जो 29 से पूर्णतः विभाजित है। आगे देखिए स्टूडेंट 41वां क्वेश्चन, 1749 में कम से कम क्या जोड़ा जाए यह 11 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। 1749 के अंदर अपन 11 का पहले भाग देंगे, 11 का एक बार कितना आ जाएगा 6, 11 5 55, कितना आ जाएगा 8 9, 11 8 88, 11 8 88, कितना बच गया 1। तो 11 माइनस 1 अपने पास है तो 10 अपन को जोड़ना पड़ेगा। 1739 प्लस 10 तो हो जाएगा 1749। 1749 ऐसी संख्या है जो 11 से पूर्णतः विभाजित है। आगे देखिए स्टूडेंट्स 42वां क्वेश्चन, जब 3 की घात 10 को 7 से विभाजित किया जाता है तो शेषफल क्या प्राप्त होगा? तो 3 की घात 10, तो 3 को 3, 3 की घात 10 मतलब 3 इंटू 3 इंटू 3, 3 बार हो गया, ये 4 बार हो गया, ये 5 बार, ये 6 बार, ये 7 बार, ये 8 बार, ये 9 बार, ये 10 बार। तो इन सबको गुणा करने पर आएगा 49 0 59 0 49, 59 0 49 को 7 से विभाजित करेंगे तो शेषफल आएगा 4। देखिए स्टूडेंट्स 43वां क्वेश्चन आगे, निम्न संख्याओं में कौन सी संख्या 12 से विभाजित है? तो 12 से विभाजित होने के लिए, 12 से विभाजित होने के लिए संख्या 4 और 3 से विभाजित होनी चाहिए। 4 से विभाजित होने के लिए इकाई और दहाई के अंक में 4 से भाग जाना चाहिए, तो इसमें जा रहा है, इसमें जा रहा है, इसमें जा रहा है, इसमें जा रहा है। अब 3 से विभाजित होने के लिए संख्याओं का योग 3 से विभाजित होना चाहिए, तो 9, 9 और 3 12, 12 और 4 16, 16 और 3 19 नहीं जा रहा है, 6 और 3 9, 9 और 4 13, 13 और 3 16 नहीं जा रहा है, 7 और 3 10, 10 और 4 14, 14 और 3 17 नहीं जा रहा है, 8 और 3 11, 11 और 11 और 4 15, 15 और 3 18, तो 8 3 4 1 2 12 से विभाजित होगी। आगे देखिए स्टूडेंट्स 44वां क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संख्या 9 से विभाजित है? तो 9 से विभाजित होने के लिए संख्याओं का योग 9 से विभाजित होना चाहिए। तो 5 और 6 11, 11 और 7 18, 18 और 6 24, 24 और 5 29, तो ये नहीं हो रहा है। आगे दूसरा 6 और 2, 2 और 6 8, 8 और 8 16, 16 और 7 16 और 7 23, 23 और 4 23 और 4 27, 27 27 9 से विभाजित हो रहा है 3 बार, तो ये हो जाएगा 4 7 8 6 2। आगे देखिए 45वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, चार क्रमागत संख्याओं का गुणनफल निम्न में से किस संख्या से हमेशा विभाजित होगा? तो चार क्रमागत संख्याएं, तो अपन 2 × 3 × 4 × 5, दूसरा ऑप्शन दूसरा देख लेते हैं, 4 × 5 3 × 4 × 5 × 6, 6 5 30 और 12 360, पाँचों का 20, 20 या 60, 120। तो ये किससे विभाजित होगा? ये विभाजित होगा हमेशा 24 से, ये भी 24 से विभाजित हो रहा है, ये भी 24 से। आगे देखिए 46वां क्वेश्चन, 1 से 100 तक की गिनती में दो अंक दो दहाई के स्थान पर कितनी बार आएगा? तो 1 से 100 तक की गिनती में, तो 1 से 100 तक की गिनती में अंक दहाई के स्थान पर, दहाई के स्थान पर 11 से लेकर 11 से 20 तक कितनी बार आए? एक बार। और 21 से 30 तक कितनी बार आया? आ रहा है 9 बार। 21 से 30 तक 9 बार। और 31 से 100 तक कितनी बार आया? 0 बार। तो टोटल कितनी बार आएगा? 10 बार। आगे देखिए 47वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, 1 से 100 तक की गिनती में 5 कितनी बार आता है? 1 से 100 तक की गिनती में 5 कितनी बार आता है? 1 से 49 तक कितनी बार आ रहा है? 1 से 49 तक 5 बार आ रहा है। 50 से 60 तक कितनी बार आ रहा है? 50 से 60 तक 11 बार। और 61 से 100 तक कितनी बार आ रहा है? 61 से 100 तक आ रहा है 4 बार। तो हो जाएगा 5 + 11 + 4, 5 और 4 9, 11 और 9 20। आगे देखिए 48वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, 5 अंकों वाली एक संख्या में सैकड़े के स्थान पर मौजूद अंक 2 और इकाई के स्थान पर मौजूद अंक सैकड़े के स्थान पर के 2 गुना। तो 5 अंक वाली संख्या 1 अंक, 2 अंक, 3 अंक, 4 अंक, 5 अंक। सैकड़े के स्थान पर मौजूद इकाई दाई सैकड़े के स्थान पर मौजूद अंक कितना? 2। और इकाई के स्थान पर मौजूद अंक सैकड़े के स्थान पर मौजूद अंक का 2 गुना। एक इकाई पर कितना हो जाएगा? 2 गुना, तो इसका हो जाएगा 2 दूनी 4। संख्या में हजार के स्थान पर शून्य, इकाई दाई सैकड़ा हजार, हजार के स्थान पर क्या है? शून्य है। 10,000 के स्थान पर मौजूद अंक सैकड़े और सैकड़े के स्थान पर मौजूद अंक और इकाई के मौजूद अंक के योग के बराबर। तो सैकड़ा और इकाई 4 और 2 6 हो जाएगा 10,000 के स्थान पर।
दहाई के स्थान पर मौजूद अंक 10,000 के स्थान पर मौजूद अंक से एक कम, 10,000 के स्थान का 6 तो ये हो जाएगा 5, तो संख्या हो जाएगी 60254, 60254। आगे देखिए 49वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, 3506 अंकों का प्रयोग करते हुए बनने वाली 4 अंकों की सबसे छोटी संख्या, 4 अंकों की सबसे छोटी संख्या 3 0 5 3 0 3 0 5 6। आगे देखिए स्टूडेंट्स 50वां क्वेश्चन, अंक 2 3 2 3 4 0 और 5 से बनी 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या, तो 5 अंकों की सबसे छोटी संख्या हो जाएगी 2, 5 अंकों की संख्या सबसे छोटी संख्या हो जाएगी 2 0 2 0 3 4 5 3 4 5 2 0 3 4 5। आगे देखिए स्टूडेंट्स 51वां क्वेश्चन, 6 अंकों की ऐसी छोटी से छोटी, छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी धनात्मक संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए जो केवल 0, 4 और 6 से बनी हो। इसमें प्रत्येक अंक कम से कम एक बार आना चाहिए। तो 6 अंकों की, तो 0, 4 और 6, तो इसमें सबसे छोटी छोटी बनेगी में 4 0 0 0 0 6, ये हो जाएगी छोटी। और बड़ी बड़ी बनेगी 6 6 6 6 6 6 6 6 4 0 का योग निकालना है तो यह जाएगा 6 4 6 6 6 6 4 10 10 66 64 6। आगे देखिए स्टूडेंट्स 52वां क्वेश्चन, 301 से 399 तक गणना करने पर 3 कितनी बार आता है? कुल 3 आएगा, 3 कुल आएगा 119 बार। आगे देखिए 53वां क्वेश्चन, दो अंकों की वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसके अंकों का योग 8, जिनके अंकों का योग 8, तो x plus Y बराबर 8, ये हो गया पहला समीकरण। और इनको 36 जोड़ने पर प्राप्त संख्या मूल संख्या को उलटने पर बराबर हो जाती है। माना संख्या पर मान लेते हैं 10 x plus Y, तो ये हो जाएगा 10 x plus y, 10 x plus y प्लस 36 बराबर 10y plus x उलट जाएगा, तो ये हो जाएगा 9y minus 9x बराबर 36, 9x, तो ये हो जाएगा y minus x बराबर 4। ये हो जाएगा दूसरा समीकरण, तो हो जाएगा x plus y बराबर 8, x y minus x बराबर हो जाएगा 4, x बराबर हो जाएगा 2 और y बराबर हो जाएगा 6। अब इस संख्या हो जाएगी 2 और 6। आगे देखिए स्टूडेंट्स, यदि संख्या 2 8 9 3 हैज और डॉलर 8 और 5 से पूर्णतः विभाजित है तो हैज के स्थान पर कौन सा अंक क्रमशः आएंगे? तो 2 8 9 3 एक खाली एक खाली, 8 और 5 से पूर्णतः विभाजित है तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हैज, यहाँ पे डॉलर। 5 से पूर्णतः विभाजित है तो यहाँ पे आ जाएगा, अगर इसके स्थान पर अपन 0 मान लेते हैं, 2 8 9 3 हैज और 0। अब ये तीनों संख्या 8 से पूर्णतः विभाजित होनी चाहिए, 8 से पूर्णतः विभाजित होनी चाहिए। 8 8 8 300, अगर अपन इधर अपन 320 मान लेते हैं तो ये 8 से विभाजित होगा, 8 चौक 32 40 बार। आगे देखिए 55वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, यदि 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या को 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या से घटाया जाता है तो शेषफल कितना होगा? तो 6 अंकों की सबसे बड़ी, 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या 1 0 0 0 0 0, 4 अंकों की सबसे बड़ी संख्या 9 9 9 9 से घटाया जाता है तो आएगा 1 0 0 0 9 0 0 0 1। आगे देखिए स्टूडेंट्स 56वां क्वेश्चन, 95.75 और 0.02554 के गुणनफल के रूप में प्राप्त संख्या में दशमलव के दाईं ओर कितने सार्थक अंक होंगे? तो 95.75 इंटू 0.02554 कितने अंक होंगे? ये हो जाएगा, इससे मल्टीप्लाई तो हो जाएगा 2.445455, तो कितने अंक होंगे? 6 अंक, 3 और 3 6 अंक। आगे देखिए 57वां क्वेश्चन स्टूडेंट्स, निम्नलिखित समीकरण के आधार पर ए बी का मान ज्ञात कीजिए। BA B A into B3, B A into B3 बराबर 57A, B A into B3 बराबर 57A। अगर इसमें तो ऑप्शन के हिसाब से अगर इसका बी का मान अपन बी का मान 2 और इसका मान मान लेते हैं अपन 5 इंटू 2 इंटू 3, तो इधर हो जाएगा 5 7 और 5, 575। आगे देखिए स्टूडेंट्स 58वां क्वेश्चन, 6 अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर ज्ञात कीजिए। 6 अंकों की सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ी हो जाएगी 6 अंकों की 9 9 9 9 9 9 माइनस 6 अंकों की सबसे छोटी संख्या, तो इधर आ जाएगा 1, इधर आ जाएगा 9 9 9 9 9 8 8 9 9 9 9 9। आगे देखिए स्टूडेंट्स 59वां क्वेश्चन, 6 अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का योग ज्ञात करना है। तो 6 अंकों की सबसे बड़ी, 6 अंकों की सबसे बड़ी 1 2 3 4 5 6 और 6 अंकों की सबसे छोटी तो योग 9 9 9 9 9 9 1 10 10 9 9 9 9 9। आगे देखिए स्टूडेंट्स 60वां क्वेश्चन, 5 अंकों से मिलकर बनी न्यूनतम संख्या जो 97 से विभाजित है वह अक्स है, अक्स के अंकों का योग ज्ञात कीजिए। 5 अंकों से मिलकर बनी न्यूनतम संख्या, 5 अंकों से की न्यूनतम संख्या के अंदर अपन अगर 97 से विभाजित करते हैं तो एक बार 97 कितना आ गया 3, भाग नहीं जा रहा 0, तो ये चला जाएगा 3 बार, 7 21, 291, कितना बच गया 9, तो 97 माइनस 9, 97 माइनस 9, 97 माइनस 9, तो ये हो जाएगा 97 माइनस 9 88, 88 ऐड करना पड़ेगा, 5 अंक प्लस 88, 8 8 0 0 1, तो ये हो जाएगा इसके अंकों का योग 8 दूनी 16 और 1 17। आगे देखिए 61 क्वेश्चन स्टूडेंट्स, सरणी ए से 99 तक दाई गणना में दाई में कुल कितने अंक होते हैं? 1 से 10, 1 से 10, 11 से 90 और 91 से 99। कितने अंक होंगे? 1, फिर 80 और फिर 9। 1 प्लस 80 प्लस 9 ये हो जाएगा 1 प्लस 80 प्लस 9 90 अंक। आगे देखिए स्टूडेंट्स 62वां क्वेश्चन, दो क्रमागत संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनमें पहली संख्या का 3 गुना दूसरी संख्या के 2 गुने से 5 अधिक है। पहली संख्या तो क्रमागत संख्या x और x plus 1, तो पहली संख्या का 3 गुना 3 x बराबर 2 कोष्टक x plus 1 plus 5, तो ये हो जाएगा 3 x बराबर 2 x plus 7, x बराबर हो जाएगा 7, तो संख्या हो जाएगी 7 और 8।